C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 6 की इतिहास की ध्वनी पाठे पुस्तक हमारे अतीत हमारे अतीत ध्वनी पाठे पुस्तक में अब सुनते हैं अध्याय साथ शीशक है अशोक एक अनोखा समराट जिसने युद्ध का त्याग किया जन्म दिन पर रोशन को दादा जी से कड़क नोट मिले उसने उन्हें अपने हाथ में दबा रखा था उसे एक नया सीडी खरीदने का बहुत मन था लेकिन साथ ही वह बिलकुल नए कड़क नोटों को देखना और छू कर महसूस करना चाहती थी तभी उसने पाया कि सभी नोटों में दाहिनी तरफ गांधी जी का मुस्कुराता चेहरा बना हुआ था और बाई तरफ छोटे छोटे शेर चित्रित थे उसने सोचा आखिर यहां शेर क्यों बने हुए हैं एक बहुत बड़ा राज्य एक सामराज्य हम जिन शेरों के चित्र रुपयों पैसों पर देखते हैं उनका एक लंबा इतिहास है उन्हें पत्थरों को काट कर बनाया गया था और फिर उन्हें सारनाथ में एक विशाल स्थम्भ पर स्थापित किया गया था इस विशय में तुमने अध्याय छे में पढ़ा है इतिहास के महानतम राजाओं में से एक अशोक के निर्देश पर इसके जैसे कई स्थम्भों और पत्थरों पर अभीलेक उत्कीर्ण किये गए इसके पहले की हम यह जाने कि इन अभीलेकों में क्या लिखा है यह समझने की कोशिश करें कि उनके राज्य को सामराज्य क्यों कहा जाता है अशोक जिस सामराज्य पर शासन करते थे उसकी स्थापना उनके दादा चंदरगुप्त मौर्य ने लगभग 2300 साल पहले की थी चानक्य या काउटिल्य नाम के एक बुद्धिमान व्यक्ति ने चंदरगुप्त की साहयता की थी चानक्य के कई विचार हमें अर्थ शास्त्र नाम की किताब में मिलते हैं इस प्रिष्ट पर एक बॉक्स दिया गया है और इसमें वन्ष के बारे बताया गया है इसमें इस प्रकार से लिखा है जब एक ही परिवार के कई सदस्य एक के बाद एक राजा बनते हैं तो उन्हें एक ही वन्ष का कहा जाता है मौर्य वन्ष में तीन महतोपूर्ण राजा हुए चंद्रगुप्त उसका बेटा बिंदुसार और बिंदुसार का पुत्र अशोक प्रिष्ट संख्या अर्सट इससे पहले की पाठ में चलें इस प्रिष्ट पर एक मानचित्र दिया गया है और इस मानचित्र में उन स्थानों का उलेख है जहां अशोक के शिला लेख मिले हैं आईए इसके बारे जाने जिन जगहों पर अशोक के शिला लेख मिले हैं उन्हें इस मानचित्र में लाल बिंदुओं से दिखाया गया है ये सारे इलाके सामराज्य के भीतर थे हाँ, तो अब पाठ में चलें। सामराज्य के बहुत बड़े क्षेत्रों में किसानों और पशू पालकों के गाउं बसे हुए थे। वे लोग शायद अलग-अलग प्रकार का भोजन करते थे और यहां तक की अलग-अलग किस्म की पोशाक भी पहनते थे। एक प्रश्न यहां पर है, राज्य सामराज्य से कैसे भिन्न है? सबसे पहली बात, चूंकि सामराज्य राज्यों से बड़े होते हैं और उनकी रक्षा के लिए बड़ी सेनाओं की जरूरत होती है। इसलिए समराज्य को राजाओं की तुलना में ज्यादा संसाधनों की जरूरत होती है। पाटली पुत्र और उसके आसपास के इलाकों पर समराज्य का स्थीधा नियंत्रन था। इसका मतलब यह हुआ कि इस इलाके के गाउं और शहरों के किसानों, पशूपालकों, शिल्पकारों और व्यापारियों से कर इकठा करने के लिए राजा अधिकारियों की नियुक्ति करता था। जो राजा के आदेशों का उलंगन करते थे, अधिकारी उनको सजा भी देते थे। इन में से कई अधिकारियों को वेतन भी दिया जाता था। संदेश वहाक एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे और राजा के जासूस अधिकारियों के कार्य कलाप पर नजर रखते थे। इन सब के ऊपर समराट था जो राज परिवार एवं वरिष्ठ मंत्रियों की सहायता से सब पर नियंत्रण रखता था। मौर्य समराज्य के भीतर कई छोटे क्षेत्र या प्रांत थे। इन पर तक्षशिला या उजयन जैसी प्रांती राजधानियों से शासन किया जाता था। कुछ हद तक पाटली पुत्र से इन क्षेत्रों पर नियंत्रण रखा जाता था और अकसर राज कुमारों को वहां का राज्यपाल या गवर्नर बना कर भेजा जाता था। लेकिन ऐसा लगता है कि इन जगहों पर स्थानिये परंपराओं और नियमों को ही माना जाता था। प्रादेशिक केंद्रों के बीच विस्तरित ख्षेत्र थे। इनके इलाकों में मौरे शासक सिर्फ मार्गों और मिलते थे उसे इकठा किया जाता था। उदाहरण के लिए अर्थ शास्तर में यह लिखा है कि उत्तर पश्चिम कंबल के लिए और दक्षिन भारत सोने और कीमती पत्थरों के लिए प्रसिध था। संभव है कि संसाधन नजराने के रूप में इकठे किये जाते थे। इस आनियमित रूप से जब भी संभव हो इकठा किया जाता था। ऐसे नजराने विविध पदार्थों के रूप में प्रायह ऐसे लोगों से लिये जाते थे जो स्विच्छा से इसे देते थे। आईए अब दूसरे बॉक्स में चलें और यहां राजधानी में समराट की स्थ दूद था। मेगस्थनीज ने जो कुछ देखा उसका विवरन दिया। यहां हम उसके विवरन का एक अंच दे रहे हैं। मेगस्थनीज का विवरन। मेगस्थनीज कुछ इस प्रकार से लिखता है। पेड़ों को लेकर चलते हैं। इन पेड़ों पर प्रशिक्षित तोतों का एक जुंड रहता है जो समराट के सिर के चारों तरफ चक्कर लगाता रहता है। राजा सामान्यतह हतियार बंद महीलाओं से घिरे होते हैं। वे हमेशा इस बात से डरे रहते हैं कि कहीं कोई उन पत्र जो आज का आधुनिक पटना है उसके बारे मेगास्थनीज ने कुछ इस प्रकार से लिखा है। आएए वर्णन को सुने। पत्ना के बारे में यह एक विशाल और खुब सूरत नगर है। यह एक विशाल प्राचीर से घिरा है जिसमें 570 बुर्ज और 64 द्वार हैं। दो और तीन मंजिल वाले घर लकडी और कच्ची इंटों से बने हैं। राजा का महल भी काट से बना है जिसे पत्थर की नकाशी से अलंकृत किया गया है। यह चारों तरफ से उद्ध्यानों और चिडियों के लिए बने बसेरों से घिरा है। कुछ तुम्हारे सोचने के लिए। जरा सोचो और बताओ। राजा द्वारा खाना खाने से पहले खास नौकर उस खाने को क्यों चकते थे। एक बात और पा पिछले पार्ट से सिलसिलेवार आगे। और अंत में जंगल वाले इलाके आते थे। वहां रहने वाले लोग काफी हद तक स्वतंत्र थे। उनसे यह उम्मीद की जाती थी कि वे मौर्य पदाधिकारियों को हाथी, लकडी, मधु और मोम जैसी चीजें ला कर दें। अशो अपने संदेश पहुचाने की कोशिश की। अशोक के ज्यादतर अभिलेख प्राकृत भाषा और ब्राहमी लिपी में है। और इसी प्रिष्ट पर और एक बॉक्स जिसमें अशोक के शिलालेख के विशे में बताया गया है, उस अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन सुनें। अपने एक अभिलेख में अशोक ने यह बात कही। अपने सगी संबंधियों और मित्रों को बहुत प्यार करते हैं तथा दासों और मृतकों के प्रति दयावान होते हैं, वे भी युद्ध में या तो मारे जाते हैं या अपने प्रिये जनों को खो देते हैं। इसलिए मुझे पश्चताप हो रहा है। अब मैंने धम पालन क पाने से कहीं ज्यादा अच्छा है। मैं यह अभिलेक भविश्य के लिए एक संदेश के रूप में इसलिए उतकीन कर रहा हूं कि मेरे बाद, मेरे बेटे और पोते भी युद्ध ना करें। इसके बदले उन्हें यह सोचना चाहिए कि धम को कैसे बढ़ाया जाए। आप अश्टक में धम संस्कृत शब्द धर्म का प्राकृत रूप है। प्रिष्ट संख्या 72। सबसे पहले इस प्रिष्ट पर दिये गए चित्र के बारे में वर्णन। इस चित्र में उतक्रिष्ट पॉलिश वाले पत्थर की इस मूर्ती को देखा जा सकता है। यह बिहार के रामपुर्वा में मिले एक मौर्य कालीन स्तंभ का हिस्सा है। अभी इसे राष्ट्रपती भवन में रखा गया है। यह उस समय की मूर्ती कला का एक नमुना है। आईए अब पाठ में चलें। अशोक का कलिंग युद्ध। कलिंग तटवर्ती उडिसा का प्राचीन नाम है। इसे प्रिष्ट अर्सट में मानचित्र संख्या पांच में देखा जा सकता है। अशोक ने कलिंग को जीतने के लिए एक युद्ध लड़ा। लेकिन युद्ध जनित हिंसा और खोन खराबा देखकर उन्हें युद्ध से वित्रिशना हो गई। उन्होंने निर्ने लिया कि वे भविष्टे में कभी युद्ध नहीं करेंगे। अशोक का धम क्या था? अशोक के धम में किसी देवता की पूजा अथ्वा किसी कर्मकांड की आवर्शिक्ता नहीं थी। उन्हें लगता था कि जैसे पिता अपने बच्चों को अच्छे व्यवाहार की उनके समराज्य में अलग-अलग धर्मों को मानने वाले लोग थे और इससे कई बार टकराओ पैदा हो जाता था। जानवरों की बली चाहाई जाती थी। दासों और नौकरों के साथ क्रूर व्यवाहार किया जाता था। इनके अलावा परिवार में वा पडोसियों के अधिकारियों की नियुक्ती की जो जगह-जगह जाकर धम की शिक्षा देते थे। इसके अतिरिक्त अशोक ने अपने संदेश कई स्थानों पर शिलाओं और स्तंभों पर खुदवा दिये। अधिकारियों को यह निर्देश दिया गया कि वे राजा के संदेश को उन प्रिष्ट संख्या 76-77 पर दिये गए मानचित्र संख्या 6 में दिये गए इन क्षेत्रों को पहचानने का प्रयास कीजिए। उसका विवरण है। आए सुनते हैं। ये अन्य प्रकार की रीतियां क्या हैं? ये हैं अपने दासों और नौकरों के साथ अच्छा व्यवहार करना, बड़ों का आदर करना, सभी जीवों पर दया करना और ब्रहमनों तथा श्रमनों को दान देना। अपने धम की प्रशंसा या दूसरों के धम की निंदा करना, दोनों ही बातें गलत हैं। हर किसी को दूसरे धर्म का आदर करना चाहिए। यदि कोई अपने धर्म की बढ़ाई और दूसरों के धर्म की बुराई करता है, तो वह वास्तों में अपने धर्म को ज्यादा नुकसान पहुचा रहा है। इसलिए हर किसी को दूसरे के धर्म के प्रमुख विश्वासों को समझने की कोशिश करते हुए उसका आदर करना चाहिए भारत के प्रथम प्रधान मंत्री पंडित जवाहारला नेहरू ने लिखा है उनके धर्मादेश आज भी हमसे एक ऐसी भाषा में बात करते हैं जिनें हम समझ सकते हैं और जिनसे हम बहुत कुछ सीख सकते हैं अशोक ने धम के विचारों को दूर दूर तक फैलाने के लिए उन बातों को बताया जो आपके अनुसार आज भी प्रासंगिक हैं अशोक के संदेश के उन हिस्सों को बताओ जो आज भी प्रासंगिक हैं इस बॉक्स के नीचे एक और बॉक्स और उस बॉक्स में ब्राम्मी लिपी के बारे में वर्नन है ब्राम्मी लिपी आजुनिक भारत की ज्यादतर लिपियां पिछले सैकड़ों वर्षों में ब्राम्मी लिपी से उत्पन्न हुई हैं यहां आप अख्षर को अलग-अलग भाषाओं की लिपियों में देख सकते हैं इस बॉक्स में आरंभिक ब्राम्मी, देवनागरी यानी हिंदी, बांगला, मल्यालम और तमिल की लिपियां हैं प्रिष्ट संख्या 74 अन्यत्र मौर्य सामराज्य के उभरने से थोड़ा पहले, लगभग 2400 वर्ष पहले, चीन में समराटों ने चीन की दीवार का निर्मान शुरू किया इसे बनाने का उद्दिश उत्तरी सीमा की पशू पालक लोगों से रक्षा करना था अगले 2000 वर्षों तक इस दीवार का निर्मान कार्य चलता रहा, क्योंकि सामराज्य की सीमाएं बदलती रही यह दीवार लगभग 6400 किलोमीटर लंबी है, तथा पत्थर और इंट से बनी है इसकी उपरी सतह सडक जैसी चौड़ी है, इस दीवार को बनाने के लिए हजारों लोगों को काम करना पड़ा हर 100-200 मीटर की दूरी पर इस पर निगरानी के लिए बुर्ज बने हुए हैं जरा सोचो और बताओ, पडोसी देशों के प्रती अशोक का रवया चीनी समराटों के रवये से कैसे भिन्न था इसी बॉक्स में चीन की दिवार का चित्र दिया गया है यहां और एक बॉक्स दिया गया है जिसमें उपियोगी शब्द दिये गये है यह उपियोगी शब्द वो शब्द हैं जिन शब्दों का प्रयोग इस पाठ में किया गया है तो यह उपियोगी शब्द हैं सामराज्य, राजधानी, अधिकारी, संदेश वाहक, प्रांत, धम आगे चलते हैं कल्पना करो, कल्पना करो कि तुम कलिंग में रहती हो और तुम्हारे माबाप को युद्ध में काफी दुख उठाने पड़े हैं अभी अभी अशोक के दूत धम के नए विचारों को लेकर आए हैं आप अपने मातापिता और संदेश वाहकों के बीच बातचीत का वर्णन करो आओ, याद करें 1. मौर्य सामराज्य में विभिन काम धंधों में लगे हुए लोगों की सूची बनाओ 2. रिक्त स्थानों को भरो 2. जहां पर समराटों का सीधा शासन था, वहां अधिकारी खाली स्थान वसूलते थे 3. राजकुमारों को अकसर प्रांतों में खाली स्थान के रूप में भेजा जाता था प्रिष्ट संख्या 75 2. मौरे शासक आवागमन के लिए महत्तोपूर्ण, खाली स्थान और खाली स्थान पर नियंत्रण रखने का प्रयास करते थे 3. प्रदेशों में रहने वाले लोग मौरे अधिकारियों को खाली स्थान दिया करते थे 3. बताओ कि ये वाक्य सही हैं या गलत 4. उजयन उत्तर पश्चिम की तरफ आवागमन के मार्ग पर था, सही या गलत 5. आधुनिक पाकिस्तान और अफगानिस्तान के इलाके मौरे सामराज्य के अंदर थे, सही या गलत 5. चंदरगुप्त के विचार अर्थ शास्त्र में लिखे गए हैं, सही या गलत 6. कलिंग बंगाल का प्राजीन नाम था, सही या गलत 7. अंगा अशोक के ज्यादतर अभिलेक ब्राहमी लिपी में हैं, सही या गलत आओ चर्चा करें 4. उन समस्याओं की स्तूची बनाओ जिनका समाधान अशोक धम द्वारा करना चाहता था 5. धम के प्रचार के लिए अशोक ने किन साधनों का प्रयोग किया 6. तुम्हारे अनुसार, दासों और नौकरों के साथ बुरा व्योहार क्यों किया जाता होगा क्या तुम्हें ऐसा लगता है कि समराट के आदेशों से उनकी स्थिती में सुधार हुआ होगा अपने जबाब के लिए कारण बताओ आओ करके देखें 7. रोशन को यह बताते हुए कि हमारे रुपईयों पर शेर क्यों दिखाए गए हैं एक पैराग्राफ लिखो कम से कम एक और चीज़ का नाम लो जिस पर इनी शेरों के चितर बने है 8. अगर तुम्हारे पास अपना शिलालेख जारी करने की शक्ती होती तो तुम कौन सी चार राजा ग्याएं देते इसी प्रिष्ट पर एक और बॉक्स जिसमें कुछ महत्वपूर्ण तिथियां दी गई है माउर्य सामराज्य की शुरुआत 2300 साल पहले प्रिष्ट संख्या 76 प्रिष्ट संख्या 76 में मानचित्र संख्या 6 है जिसमें रेशम मार्ग सहित महत्वपूर्ण व्यापारिक मार्ग दिखाए गए है इसमें अलग-अलग रंगों द्वारा अलग-अलग मार्ग दिखाए गए है पहला मार्ग इस मांचित्र में मरून रंग के मार्गों को यदि आप देखेंगे तो ये मार्ग चीनी शासकों के नियंतरण में थे हरे रंग में जो मार्ग दिखाए गए हैं ये मार्ग कुशाणों के नियंतरण में थे अध्याय 9 में इसका वर्णन मिलेगा हलके हरे रंग से जो मार्ग दिखाए गए हैं ये महत्वपूर्ण समुद्री मार्ग थे लाल रंग से दिखाए गए मार्ग वो मार्ग हैं जो इरान या फारस के शासकों के नियंतरण में थे और अंतिम रंग हलका बैगनी रंग है जिसके द्वारा जिन मारगों को दिखाया गया है उन मारगों पर रोमन शासकों का नियंतरन था प्रिष्ट संख्या 77 प्रिष्ट संख्या 77 में और एक मानचितर दिया गया है जिसमें चीनी, भारतिय, इरानी, अरबी, युनानी तथा रोमन व्यापारियों के आदान प्रदान का नक्षा दिखाया गया है दक्षिन भारत के पत्तन काली मिर्च तथा अन्य मसालों के निर्यात की द्रिष्टी से महतुपूर्ण थे उन पत्तनों को आप इस नक्षे में देख सकते हैं मानचितर में पोडू का यानि दक्षिन भारत ढूडो अरिका मेडू का यह रोमन नाम था इसका वर्नन अध्याय आठ में हमें मिलता है यह मानचितर The Times Atlas of World History जिसका संपादन जोफरे बरकलो ने किया है उसके सोजने से लिया गया है Hammond Inc. New Jersey 1986 प्रिष्ट संख्या 70 और 71 में यह पाया जाता है प्रिष्ट संख्या 78 आगे की बात इस बॉक्स में सबसे पहले दिये गए चित्रों का वर्नन सबसे पहला चित्र हिंद यवन काल के सिक्के का है दूसरा चित्र उस सिक्के का है जो कुशान काल में प्रचलित था तीसरा चित्र शक काल के सिक्के का है और चौथा चित्र साथ वाहन काल के सिक्य का है आईए अब इसके वृतांत में चलें आगे की बात लगभग 2200 वर्ष पहले मौर्य सामराज्य का पतन हो गया इनके स्थान पर साथ ही कुछ अन्य जगहों पर भी कई नए राज्यों का उदै हुआ पश्ची मोतर में तथा उत्तर भारत के कुछ भागों में करीब 100 सालों तक हिंद यवन राजाओं का शासन रहा इसके बाद पश्ची मोतर उत्तर तथा पश्ची मी भारत पर शक नामक मध्य एशियाई लोगों का शासन स्थापित हुआ इनमें से कुछ राज्य लगभग 500 वर्षों तक टिके रहे जब तक कि शक शासकों को गुप्त शासकों से पराजय नहीं मिल गई इसका प्रितांत हमें अध्याय 10 में मिलेगा शकों के बाद कुशाणों लगभग 2000 वर्ष पहले का शासन स्थापित हुआ अध्याय 9 में तुम कुशाणों के बारे में और अधिक जानोगे उत्तर तथा मध्य भारत के कुछ इलाकों में मौर्य सेना नायक पुष्य मित्र शुंग ने एक राज्य की स्थापना की शुंगों के बाद कण्व और कुछ और वन्षों का शासन तब तक चला जब तक लगभग 1700 वर्ष पूर्व गुप्त सामराज्य की स्थापना हुई हमने सुना कि पश्चीमी भारत के कुछ हिस्सों पर शकों का शासन था यहां पश्चीमी भारत तथा मध्य भारत पर शासन कर रहे साथ वहन शासकों के साथ इनके कई युद्ध हुए लगभग 2100 साल पहले स्थापित साथ वहन राज्य लगभग 400 वर्षों तक टिका रहा लगभग 1700 वर्ष पहले मध्य तथा पश्चीमी भारत में वाकाटक वन्ष का शासन स्थापित हुआ दक्षिन भारत में 2200 से 1800 साल पूर्व के बीच चोलों, चेरों तथा पांडियों ने शासन किया लगभग 1500 साल पहले पल्लवों और चालुक्यों के दो बड़े राज्यों की स्थापना हुई इसके अलावा और भी कई राज्य और राजा थे इनके बारे में हमें उनके सिक्कों, पांडुलिपियों तथा पुस्तकों से पता चलता है इन सब के साथ साथ अनेक ऐसे परिवर्तन भी हो रहे थे जिन में सामान्य स्त्री पुरुषों का महत्तोपूर्ण योगदान था इन में कृशी का प्रसार, नए शहरों का विकास, उद्योग तथा व्यापार में प्रगती थी व्यापारियों ने एक तरफ जहां उप महादवीप के अंदर तथा बाहर जमीन के रास्तों की खोज की वहीं पश्चिम एशिया, पूर्वी अफरिका तथा दक्षिन पूर्वी एशिया जो मांचितर छे में देखा जा सकता है के समवुद्री रास्ते भी खुले, मंदिरों, स्तूपों तथा अन्य इमारतों का निर्मान हुआ किताबें लिखी गई, साथ ही वईग्यानिक खोजें भी हुई ये सारी बातें साथ साथ हो रही थी इस पुस्तक के बाकी हिस्सों को पढ़ते समय तुम इन बातों को ध्यान में रखना अभी आफ सुन रहे थे कक्षा 6 की इतिहास की पाठे पुस्तक हमारे अतीत का सात्वा अध्याए शीर्शक था अशोक एक अनोखा समराठ जिसने युद्ध का त्याग गिया निर्माण सहयोग शानू मुक्सीम वाचन स्वर और निर्माण अजीत होरो तथा प्रस्तुती CIET NCERT नई दिल्ली भारत